दोस्तो एक और आगनिवीर आर्मी की नई नोटिफिकेशन आई है नई बर्थी आई है आपको अभी दिखाया जाएगा कि कहां पे ये बर्थी होने वाली है कौन-कौन जा सकता है कब होगी पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी आपको पूरी नोटिफिक आगनिवीर वर्ती हो उसकी जानकारी दी जाती है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले ना यूट्यूब पे आल वीडियो से देख लेला एक मततर चैनल होगा आर्मी दौछ जो सबसे पहले अगनिवीर आर्मी की ओपन रैली वर्थी वर्ती की जानकारी देता हैं आज ज इसी के भी notification आये तो आर्मी दोष चैनल पर दिखा दिये जाएगा चलो आपको दिखाते हैं notification जो आज बर्थी आई है दोस्तो जे रहा बर्थी का notification अभी मैं आपको पूरी अच्छे तरिके से समझाता हूँ कि बर्थी कहाँ पर होगी कौन-कौन जा सकता है सबसे पहले मैं बता दूँ जे बर्थी है sports quota और आपकी अर्रेलेशन वालों की sports person की जो बर्थी है sports वाली अगनी वीर की बर्थी है अगर आप open rally बर्थी देखते हो तो आपकी भी जल्दी आएगी जल्दी ही आपको सबसे पहले आर्मी दो चैनल पर दिखा दी जाएगी किसी भी राज्य में आई तो चैनल को सस्क्राइब कर लो ठीक है आप सब को बता दू जे जो बर्थी होने वाली है 39 गोर्खा training center में जे बर्थी होने वाली है तो अब भी मैं आपको जनकारी देता हूँ कब से बर्थी होगी देखिए थोड़ा सा दूंदला है मगर मैं आपको अच्छे तरीके से समझा देता हूँ जर्नल ड्यूटी जिसे आप GD कहते हो जिनके पास नपाली डोमेसाइल है उनकी जो बर्थी होगी वो 9 दिसंबर से लेके आपका physical measurement test होगा ठीक है दोर बगारा और आपकी शाती बगारा test बगारा होगी ठीक है 9 दिसंबर को जिनके पास नपाली या डोमेसाइल है ठीक है 10 मी पास बर्थी और आपकी 8 मी और 10 मी ट्रेयर मैन की बर्थी और 10 दिसंबर को जिनके दोर होगी ठीक है इस बर्थी की दोस्तों उसके बाद आपका ठीक है डाकुमेंट्स होगे 11 और 12 दिसंबर को और मैं आपको बता दू जो स्पोर्स परशन है जहां पर देखी है जहां पर स्पोर्स परशन और म्यूजिएश्ट्र वाले 33 डिसंबर 13 डिसंबर को इनका ट्राइल होगा एपिटउट टेस्ट होगा ट्राइल वगहरा होगा आगे बात करते हैं कि एक्जाम कब होगा एक्जाम बताने से पहले आपको जानकारी देना चाहता हूँ दोस्तों आपको आगे जानकारी देने से पहले मैं आपको बता दू आप सबने S.S.E.G.D. का भी फार्म लगाया होगा S.S.E.G.D. की भी त्यारी कर रखे होंगे आप सब को बता दू अगर आपको त्यारी करनी है S.S.E.G.D. की तो आपको अच्छी भुक चुनना बहुत ही जरूरी है अच्छी भुक है चक्शू भुक इस भुक में दोस्तों आपको नए पैटन के हिसाब से कोशन मिलेंगे जो नए पैटन हुआ है 80 कोशन बाला और नए 2023 और 22 का जो नए सलेबस उसके तहत बनाए गए कोशन आपको चक्शू भुक में मिलेंगे इसका एक गाइड भी मिलता है और आपको एक प्रैटी सेट भी मिलता है तो आप इन दोनों को प्रचेस कर सकते हो ठीक है आपको मैं इसकी खासियत बता देता हूँ अठाई सो कोशन आपको मिलेंगे और सलेबस जो नए सलेबस नए पैटन बना हुआ है उसके तहट बनाए गए कोशन उसके उसको देखते हुए इसमें कोशन डाले हुए है जहें गाइड भूक भी है और आपको प्रैटी सेट भी है ससी जीडी की बेस्ट बुक चक्षु बुक आपको जिसमें अठाई सो कोशन मिलेंगे और नए पैटन के हिसाब से बनाए गए जे बुक है नाम है चक्षु बुक ऑनलाइन कहीं से भी ले सकते हो और आप लोकल मार्किट से भी ले सकते हैं आगे बात करते हैं बर्ति की दोस्तों उसके बाद ट्राइल होने के बाद 13 नमबर को ट्राइल होगा उसके बाद मैडिकल आपका टेस्ट होगा 15 दिसंबर को उसके बाद आपका फाइनल डाकूमेंट फिर से होंगे 9 से लेके 10 जनबरी 2023 लिखना था इनोंने 22 लिख दिया है और फिर आपका एरमेरी टार होगा 23 जनवरी 2013 जनवरी 2013 को और एक्जाम होगा 15 जनवरी 2023 को ठीक है तो जे थी बर्थी जो रेलेशन की बर्थी आई है जे जो सेंटर है जे है दोस्तो 39 गोरखा ट्रेनिंग सेंटर दोस्तो जे सेंटर है आपका 12 नसी टेंटमें ठीक है तो आप सब कैसी लगी वीडियो जुरूर कमेंट करके बताना